Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम class 10th के फर्स्ट फ्लाइट बुक से the tree poem जो कि एड्रियन रिच द्वारा लिखा गया है, इस पोयम को पढ़ेंगे और समझेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। इस कविता में आई जो है स्पीकर के वॉइस को रिप्रेजेंट करता है, जो कि एड्रियन रिच स्वयं है। ये जो पोयम है ये अननेचुरल पोयम है, जो कि ट्रीज के पॉपुलेशन और उसके एस्केप होने के स्ट्रगल को बता रहा होता है। इस पेड़ से ये पोयम यह बताने का प्रयास कर रहा है कि पहले के समय में वुमेन्स की कंडीशन क्या हुआ करती थी। इस कविता में एड्रियन रिच एक फेमिनिस्ट हैं और ये हमेशा फीमेल सेक्शन ऑफ society जो हैं उनके हित में, उनके एवज में वो कविता लिखा करती हैं। तो वो जो विटनेस करती हैं कि जो महिलाएं society में रहती हैं उस समय वो मेल डोमिनेटिंग society होता है और उस society में उनको सप्रेस करके रखा जाता है, यहाँ तक कि उन्हें बाहर तक नहीं जाने दिया जाता है। अगर वो इच्छुक होती हैं कि वो बाहर जाएं और अपने टैलेंट को वो दिखाएं, प्रदर्शित करें और अपना जीवन यापन बेहतरीन तरीके से करें। इन सब चीजों की आजादी उस समय नहीं दी जाती थी। महिला का मतलब उस समय जूती का धूल, इस शब्द को हम लोग यूज कर सकते हैं क्योंकि मेल डोमिनेटिंग society में जो मेल सेक्शन था वो फीमेल को किसी प्रकार का कोई काम करने के लिए बाहर नहीं भेजा करता था। और ये जो सपरेशन था फीमेल सेक्शन का, उसके वजह से एड्रियन रिच बहुत ज्यादा डिसअपॉइंटेड हो जाती हैं। हम देखेंगे कि इस पोएम में जो पेड़ है वो पोएट के घर के अंदर है और उसके जो रूट्स हैं वो पूरी रात कार्य करते हैं। जैसे आप देखे होंगे कि किसी भी दीवार के बीचों बीच या फिर दीवार को पकड़े हुए पेड़ का जो रूट होता है वो बाहर निकल रहा होता है, और वैसे ही इस पोएम में भी उस चीज को दर्शाया गया है कि किस तरीके से दीवार का जो खाली स्पेस होता है दीवार के अंदर, उसके माध्यम से पेड़ का जो जड़ है वो निकलने का प्रयास कर रहा है बाहर। जो वरांदा होता है वहां से भी वो बाहर निकलने का प्रयास कर रहा होता है। यहाँ पे जो ये ट्री है वो रिप्रेजेंट कर रहा है महिलाओं को। जो महिलाएं घर में बंधक बन के रह जाती थी, उनकी परेशानियों को, उनके दिक्कतों को इसमें बताया जा रहा है ट्री का एग्जाम्पल लेके। जो उस पेड़ का लीव्स है वो बहुत प्रयास कर रहे हैं कि जो खिड़की का ग्लास है उस ग्लास के माध्यम से उसे तोड़ते हुए वो बाहर निकल जाए। जो खुला दरवाजा है वो रात के लिए है और जो पूरा मून दिखाई दे रहा है स्काई में वो भी स्पीकर के लिए अवेलेबल है। पेड़ धीरे-धीरे बाहर निकलने का प्रयास कर रहा है, लेकिन दरवाजे के अंदर उस पेड़ के पत्तों की जो खुशबू है वो घर में अभी भी पहुंच रही है। जो पोएट हैं वो पेड़ के इस इमेज को न्यूली डिस्चार्ज पेशेंट से कंपेयर किए हैं। जो वो पेशेंट जो हॉस्पिटल से नए-नए डिस्चार्ज होते हैं, आप देखे होंगे कि किस तरीके से उनको दिक्कतें होती हैं, वो चल नहीं पाते हैं, वो अपने आप को घसीट के आगे बढ़ते रहते हैं, उसी तरीके से यहाँ पे महिलाओं के बारे में भी वर्णन किया गया है कि किस तरीके से उन लोगों को मना किए जाने के बावजूद भी वो अपने आप को घर के दहलीज से बाहर निकलने का प्रयास करती हैं। भले ही उसके लिए उन्हें बहुत ताना सहना पड़ता है। आप देख लीजिए कि अभी अधिकांश महिलाएं ऐसी हैं जो अपने घर से बाहर कदम निकाली हैं और अपने घर परिवार का, अपने देश का, अपने शहर का नाम वो रोशन कर रही हैं। इट मीन्स कि उन लोगों के अंदर वो कैपेबिलिटी है और पुराने जमाने में लोग उनके कैपेबिलिटी को नहीं पहचान पाते थे और उन्हें बाहर जाने से रोकते थे। जो पेड़ के ब्रांचेस हैं उन पे क्रैम्प आ चुका है। कुल मिला के इस पोएम के माध्यम से एड्रियन ब्रिज बताना ये चाहती हैं कि ये जो पेड़ है, दैट इज उस समय सोसाइटी में जो वुमेन्स थी वो अपने आप को बंधनों से मुक्त करके अपने आप को और अपने एक्सपीरियंस को और अपने ज्ञान को हर जगह फैलाने का प्रयास में लगी हुई थी, ताकि उन्हें कम से कम एक मौका मिले और वो अपने आप को प्रूव करके दिखा सके। जैसे एक पेड़ अकेले बाहर खड़ा रहता है फ्रेश एयर में तो वो अपने आप को स्प्रेड कर लेता है। आप देखे होंगे किस तरीके से उसके ब्रांचेस चारों तरफ फैल जाते हैं, वो कितना सुंदर दिखने लगता है। और इसीलिए यहाँ पे एड्रियन रिच ने महिलाओं को पॉइंट आउट करते हुए कहा है कि वो बाहर निकलना चाहती है, वो फ्रेश एयर में जाना चाहती है, ताकि वो अपने आप को बहुत ज्यादा स्प्रेड कर सके। स्प्रेड मतलब अपने ज्ञान को, अपने आंतरिक क्षमता को वो सबके सामने प्रदर्शित कर सके। और यहाँ पे आपका ये पोएम समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.